वो ममता की थी तस्वीर हाँ वो थी एक क्रांटी वीर वो जग को राह दिखाती थी सब को जीना जिकलाती थी नारी के अधिकारों के लिए हर पल आवाज उठाती थी हर पल आवाज उठाती थी खर लेती थी सब की पी सावित्री बाई थी वो क्रांटी वी क्रांटी जोती थी वो क्रांटी वी सावित्री बाई थी वो क्रांटी वी आसर अजबने हो अजबने हो आसर आसर अजबने हो बढ़ाई जढ़ाई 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 जढ़ा पकड़ा उस डायन को मैं डायन नहीं भाई थारे गाव का नाश करके रखा है तरपंच भाव मैं कुछ नहीं करे मैं तो आप लोग के गाव की आप लोग पैचन के मेरे को आपको क्या लगता मैं टायन हूँ और काखा आप तो उन्हें को गोद में खिलाएं मैं अभलोग की दामीनी तेरे जैसे आउरत के लिए एक ही सजा है मौत सर दामीनी सरोज की हत्या से एक बार फिर ये बात साबित हो गई है कि आज के समाज में भी महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं इससे ये सवाल खड़ा होता है कि क्या हम सच में एक आदुनिक समाज में जी रहे हैं एक तरफ लड़कियां अंतरिक्ष की सेर कर रहे हैं हिमालय पर चड़कर चंडा भैरा रहे हैं डॉक्तर्स, इंजीनियर्स, ऑपिसर्स बन रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इतनी क्रूर और अमानविये घटना घटी हैं जिससे सुनकर रॉंक्ते खड़े हो जाएं दिल्ली मुंबई की सडके हो या फिर छोटे-छोटे गाओं की पकड़नडिया महिलाय कहीं सुरक्षित नहीं यह सवाल आपको सरकार और प्रसासन से पुछना चाहिए उस गाओं के पुलीस इंस्पेक्टर से यह सवाल पुछना चाहिए जहां एक औरत को डायन बता कर मार दिया गया आप मेरे पास क्यूं आई हो? मैं इस घटना का जवाब दे ही नहीं मैं तो बस एक शोशन वर्कर हूँ सर इसी लिए तो मैं आपके पास आई हूँ क्यूंकि सरकार तो सिर्फ बहाने देती है आप ने और आपकी संस्थाने मिलकर महिला सशक्ती करण के लिए इतना कुछ किया है आपके पास इसके उपाय होंगे जरूर इन हालात में स्त्रियों की स्थिती देखकर क्या आपको यह नहीं लगता कि हम 21 सदी में नहीं बलकि 16, 17 या 18 शताबदी में जी रहे हैं बराबर बिलकुल सही बोला तुमने जब तक हमारी सोच नहीं बदलेगी तब तक 21 सताबदी भी हमें 16 सदी ही लगेगी तो सर इस सोच को बदलने के उपाय क्या है एक उपाय तो है शिक्षा लेकिन वो भी पूरा नहीं है आधा है और यह आधा उपाय सब लोग तक ओंशने रहा है आजादी के 69 यार्स की बाद भी हमारे लिटरेसी का रेट क्या है आपको मालूम है 74 परसंट सर अग एफिक इस प्रिटी गुड मेडम आपको पता है 26 परसंट मतलब साढ़े बत्तीस करोड 32 करोड 50 लाख लोग आज भी कखग नहीं जानते और आप कहती है कि प्रिटी गुड सर आपने कहा था कि शिक्षा आधा उपाय तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं शिक्षा रोजगारी का साधन है इससे बदलाव की उमीद नहीं कर सकते तो फिर कैसे आएगा बदलाव आखिर कैसे बदलेगी स्ट्रियों की स्थिती मैं तो बस एकी रास्ता जानता हूँ और पीछले तीस साल से मैं उसी रास्ते पे चर्णा हूँ तवे ओफ सावित्री बाइफुले स्त्रियों उठो जागो शिक्षित बनो और परंपरा की बेडियो को तोडो खुद को मुक्त करो यही रास्ता बताया था सावित्री बाइफुले ने यही समाधान है वाव वाव सावित्री बाइफुले क्या यह आपकी तरह एंजियो चलाती है आप सावित्री बाइफुले को नहीं जानती हो और आप यहां स्त्री बुक्ती और सनमान की बात कर रही हो और आप क्रांती जोती सावित्री बाइफुले को नहीं जानती हो एक पत्रकान वह भी महिला पत्रकान और सावितरी बाइ फुले नहीं जानिया Sir, I'm really sorry but You should be क्योंकि सावितरी बाइ फुले को ना जानने का मतलब है अपने आय बाबा को ना जानना सावितरी बाइ फुले का अर्थ नहीं जानना मतलब अपने आपको नहीं जानना आप मुझसे पूछ रहिए, सावितरी भाई फुले कौन है? एंजियो चलाती है? यूमेग गो. मुझा आपसे कुछ बात नहीं करना, हमारा इंटर्वी यही खतम हो गया. प्लीज, गो. Sir, I'm really sorry. I really understand your emotions, but यह दुनिया इतनी बड़ी है. हम हर चीज नहीं जान पाते. कभी-कभी कुछ चीज़े हमसे मिस हो जाती है. मिस हो जाती है? मेडम, जिन्हों ने आपको ग्यान का पहला पाठ सिखाया. यह जो आप माइक साइक ले के अंगरे जी जाड रही है, ना? यह भी सावीतृ बाई फुले की वजह से. सिर्फ आप ही नहीं. हमारे देश की तमाम लड़किया, आज जो तरक्की कर रही है, आज जो अधिकार कर रही है, वो भी सिर्फ सावीतृ बाई फूले की वजह से. और आप कुछ इंपोर्टन चीज की तरह सावितरी बाई फूले को न जानना एक सामन्य बाद समझते हैं अगर आपको स्ट्रीक के बारे में इतना ही कुछ करना है सबसे पहले जानने की कोशिश करिए कि क्रांती जोती सावितरी बाई फूले कौन है अब जा सावितरी बाई पूले हेलो आई यो ओके मेरी वज़ा से आपका इंटर्वियू खराब हो गया इस ओके भाजकर जी बहुत इमोशनल इंसान है मैं देख लूँगी यार माम क्या आप सावित्री बाइपूले को जानती है ओ कमान बेबी नहीं मैं भी नहीं जानती हो और आज की डेट में फेस्बुक, वाटसप के जमाने में कौन ये सब की बारे में डिसकस करता है प्लीज, फोगेट इट काव्या मन्जुले एक पुराने ख्यालत का अदमी है अरे उसकी सोच हमारी सोच से कोसो दूर है यार वो खुद एक पत्रकार रह चुका है और राज का चनलिजम काफी एडवांस हो चुका है हाँ, मेभी और राइट पर पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे साविट्री बाई फूले के बारे में जानना चाहिए प्लीज जान के क्या करेगी यार इस नो यूज मैं, मैं तो कहती हूँ न इसे एक ब्रेक की ज़रूरत है प्लीज, इसे न एक ब्रेक दे ही दीचे आई थिक मुझे भी लगता है तुमको एक ब्रेक की ज़रूरत है और वैसे भी कल सुबह हम लोगों को गोवा निकलना है तुम लोगों को गोवा एवेंट कवर करना है ठीक है, गॉट इट और हाँ बेबे, प्लीज भासकर और सवित्री भाई फुले से थोड़ा बाहर आओ और कॉंसेंट्रेट अन यूर वर्क, प्लीज या कम ओन, काव्या, चेल यार, अरे, अब दो अपना मुट से एकर कम ओन, हमें कोवा के लिए निकलना है यार ओके, ओके, फाइन अब में साविची भाई फुले के बारे में नहीं सोचूँगी, ओके राइट नाव, अब देस्लाग एग गुट गर्ण अब पत्रकार, वो भी महिला पत्रकार और सावित्री भाई फुले के नहीं जानती, और आप याँ स्त्री भुक्ती और सन्मान की बात कर रहेंगे क्रांती जोकी सावित्री भाई फुले को नहीं जानती है, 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 सावित्री भाई फुले को नहीं ज पावित्री बाई भूले हमारे तेश की पहली माईला शिक्षक माई गॉड मुझे सावित्री बाई भूले के बारे में और जानना होगा सर् तुम तुम फिर आगाई मैंने का था ना मुझे तुमसे कुछ बात नहीं करनी है मुझे तुम्हें कोई इंटर्वीव नहीं देना है प्लीज चले जाओ यहां से सर मैं यहां आपका इंटर्व्यू लेने नहीं आई मैं यहां आई हूँ अपनी गल्ती को सुधारने के लिए की अपने समझ गई है कि माने सावित्रि बाइफूले के बारे कितनी बड़ी गल्ती की असलिए उसी गल्ती को सुधारना चाहते हैं उनके बारे में सब कुछ चान कर तो इस उसी अपना जान कर अथा तरह से हुआ हुआ एक शॉर्ट फिल्म बनाओगी, एवोर्ड जितोगी काविया मेडम, I'm sorry मैं तुमारी हेल्प ने का सकता भासकर जी, आप मुझे गलत समझ रहें मैं कोई शॉर्ट फिल्म बनाने के लिए या कोई अवोर्ड जीतने के लिए उनके बारे में नहीं जानना चाती हूं मैं सावित्री बाई फूले के बारे में जानना चाती हूं ताकि खुद को जान पाऊं क्योंकि मैं ये बात समझ गई हूं कि आज की कोई भी लड़की, कोई भी महिला सावित्री बाई को जाने बगर फुद को नहीं जान सकती सर प्लीज, प्लीज हेल्प मी सावित्री बाई पूले के जीवन, उनके विचारों महिलाओ के लिए उनके संघर्षों को मैं गूगल से नहीं समझ चाती उसे समझने के लिए मुझे कुई आप जैसा व्यक्ती चाहिए जिन्होंने उनके विचारों को जीया काविया जी, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें सचमुच सावित्री बाई फूले के बारे में जानना चाहती हो ठीक है, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा तुमने ठीक का सावित्री बाई फूले के बारे में वही व्यक्ती बता सकते हैं जिन्होंने सावित्री बाई फूले का विचार को जीया मैं एक ऐसे व्यक्ति को जानता हूँ जो सावितरी बाय फूले का सच्चा अनुयाई है कौन है बुक प्रोफेसर नामदेव पाटी लग मैं उनसे कहां मिल सकते हैं सतारा जिल्ले के पास एक छोटा सा गाह हो एक चोटा सा गाह हो उडाल नाम वो वही रहते हैं और तुम्हें वही मिलेगा सतारा डिस्टोप पाल को वही रहते हैं हाहाई अ... हुआ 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 है कि यह नाम्रिपाटिल का घर किदर है यह गनेश मंदर का पास ही बोला था अरे वो पागल बुढ़्धा पागल बुढ़्धा? हाँ आपको उससे क्या काम है? मुझे को जरूरी काम की चल्सले में उन्चे मिलना है अरे अच्छा अच्छा च्छा ठीक है ठीक है चलिए मैं उनका एडिस बताता हूं यह मंदर के पीछे राइट मारें है तो उसका घर आएगा अच्छा गाड़ी? ची सड़क है गाड़ी नहीं जा पाएगा तो पाइदनी चरना बड़ेगा ठीक चलिए हो जरा मेडम समाल कहिएगा कच्छा रस्ता है हां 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 जरा मेडम एक बात बताएगे बंबे सहर से उस पागल भुड़े से मिलने आएगे मेरे बात मानिये बुड़ा बहुत पागल है सटकेला है आप मुंबई रीटेंच चला जाएगे आये चलिए हाँ हाँ जो आ गया पागल भुड़ेगा गर थैंक यू बेर थैंक यू पहली आएगा दाना डालेगा जाल भिचाएगा पर जाल में फस्नम है बहुत आएगा जाल भिचाएगा पर अच्छे बहुत अच्छे याद हैन तुमें सावित्री बाई ने क्या गहा हैं स्थ्रियो उठो शिख्षित बनो जागो मिंट्र जी में खेलने जाओ हाँ हाँ जाओ लेकिन कल कल वक्माना जाओ तुम जाओ है कि स्तुरीयो उतो जागो नाम्तिव जी शिक्षित बनो मैं काप्या बैनर जी मुंबई से आई हूं मुंबई के लोग तो शिक्षित बनकर भी अशिक्षित रहे गए है वो सावीत्री भाई फूले के उद्देश को पूरी तरह से फूल गए है सावीत्री भाई फूले के उद्देश को छोड़ो वो सावीत्री काका मैं एक रिपोर्टर हूँ मुंबई से यहां आई हूँ सिर्फ आपसे मिलने रिपोर्टर ना यहां कोई दंगा हुआ है न फसाद और नाहीं कोई इलेक्षन है गाव में तो किस बात की रिपोर्टिंग करने आई हो कि जाओ कोई और गाहों धूंड लो काका मैं आपसे साविच्री भाई फूले के बारे में जानना चाहती हूं तो खेल किसे ने बताया नहीं मैं एक पागल बुड़्डा हूँ अब मैं साविच्री भाई फूले के बारे में कुछ नहीं जानता कुछ नहीं यानता मैं जलियाओ जलियाओ यहां से काका तुम अभी तक गई नहीं यहां से मैंने तुम से कहाता नहीं मैं साविच्री भाई फूली के बारे में कुछ नहीं यानता क्या हूं यहां से मैं कुछ नहीं यानता क्या हूं जो लड़कियों की बहतरी के लिए उन्हें शिक्षित करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ देता है वो प्रोफेसर नाम देव पाटेल है पंको मेरे बच्ची को मुझे दे दे अरे कोड़ी थामबा दादा आप कुछ कहिए रहां काका तुम्ही तरी सांगा रहां देख मैं उसे समाल हमें